इस आज के इस वीडियो में हम लोग एक ऐसी चीज़ के बारे में बात करेंगे जिसके बारे में शायद आप लोग सोच भी नहीं रहोगे और ये चीज़ एक बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी आपके लिए एक अच्छा प्रोग्रामर बनने के लिए खोल देगी। I promise बहुत मजा आपको आने वाला है इस वीडियो में, क्योंकि हम लोग एक क्विज भी करने वाले हैं। आप लोगों को मैं कुछ कोड दिखाऊंगा और आपको उसमें मुझे बताना होगा बग क्या है। मैं आप लोग को एक ऐसी गेम चेंजिंग चीज के बारे में बताऊंगा जिसकी सहायता से आप अपने कोड में ऑटोमेटिकली निकाल सकते हो कि कितनी वल्नरेबिलिटीज कहां पर मौजूद हैं। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और आप लोगों को पहला कोड स्निपेट दिखाता हूं। तो जो पहला इमेज मैं आप लोग को दिखाने वाला हूं, आप यहाँ पे देख सकते हो, उसमें मैंने आप लोगों को एक सिंपल सी वेबसाइट बनाकर दिखाई है। अब यहाँ पर कुछ नहीं हो रहा है, यहाँ पर एक हेडिंग टैग है, welcome to our website, एक पैराग्राफ है, इसके बाद एक इनपुट है, यहाँ पर एक फंक्शन चल रहा है ऑन क्लिक पर। बहुत बढ़िया बात है। मैं चाहता हूँ आप लोग मुझे बताओ कि गड़बड़ क्या है इस कोड के साथ, किस तरह से ये कोड शायद इस कोड को चलाने वाले को मुसीबतों में डाल देगा, ये आप लोग मुझे बताओ जल्दी से अभी। और मैं वेट कर रहा हूँ आप लोगों का, क्या आप इसको स्पॉट कर पाए कि नहीं, मैं ही जानना चाहता हूँ। अब अगर आप लोग को नहीं मालूम तो आप लोगों को बता दूं कि इसमें एक्सएसएस अटैक होने का एक बहुत बड़ा खतरा है। कैसे मैं आपको बताता हूं। तो यहाँ पर सिंपली क्या है कि ये एक फंक्शन चल रहा है जिसमें कि यूज़र से इनपुट लिया जा रहा है। तो यूज़र क्या कर रहा है, यूज़र इनपुट डाल रहा है, इनपुट टैग के अंदर कुछ लिखेगा यूज़र और उसको हम डायरेक्टली JavaScript में एग्जीक्यूट कर दे रहे हैं। तो अटैकर क्या कर सकता है, अटैकर सिंपली कुछ भी लिख सकता है और उसको एग्जीक्यूट करवा सकता है। अब ये तो एक बहुत सिंपल एग्जाम्पल है, मुझे मालूम है। यही चीज़ अगर आपने सर्वर पे कर दी तो ज़रा सोचो सर्वर पे कोड एग्जीक्यूट हो जाएगा, या फिर हो सकता है कि कोई यूज़र आपके ही ब्राउज़र से कुछ ऐसा नेस्टी कर दे और आपको पता भी ना चले। और इस तरह की चीज़ें बहुत सारी होती हैं, बहुत सारा मालवेयर पड़ा हुआ है इंटरनेट पर इस चीज़ से रिलेटेड। तो अगर आप लोगों ने बताया XSS attack, you are right my friend, ये एक्सएसएस अटैक वल्नरेबल है। इसको सही कैसे किया जाएगा? इसको सही करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। हम लोग क्या करेंगे, इसको सही करने के लिए रिप्लेस कर देंगे जो भी टैग्स हैं जो कि एग्जीक्यूट हो सकते हैं, जो भी स्क्रिप्ट टैग्स वगैरह इंसान चला सकता है लगाकर JavaScript को एग्जीक्यूट करने के लिए, उनको हम सैनिटाइज कर देंगे। सैनिटाइज का मतलब है उसमें से हम कुछ कैरेक्टर्स इस तरह से रिप्लेस कर देंगे जिससे कि वो एग्जीक्यूट ना हो पाए। तो ये इसका सॉल्यूशन था। आप में से कितने लोग बता पाए मुझे कमेंट में बताना जल्दी से, और झूठ मत बोलना। अब एक और कोड आप लोग को दिखाता हूँ मैं, और आप लोग उसमें बताना कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर एक सिंपल सी एक्सप्रेस ऐप है जो कि JavaScript बैकएंड पर लिखी हुई है। बहुत ही सिंपल सा काम यहाँ पर हो रहा है। एज्यूम करना कि गेट यूजर आईडी फंक्शन चल रहा है, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम यहाँ पर एक कुकी सेट कर रहे हैं और उसके बाद 200 रिस्पॉन्स सेंड कर रहे हैं। मैं बता रहा हूँ आप लोग ये मत कहना कि गेट यूजर आईडी फंक्शन कहाँ पर ये दिख नहीं रहा है, एज्यूम करो कि ये चल रहा है, ठीक है। यहाँ पर यहाँ तक कोड बिल्कुल सही चल रहा है, यूज़र हमें मिल चुका है। अब इसके बाद हमने क्या ऐसा किया जिसकी वजह से इस कोड में सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स होती हैं, ये आपको मुझे बताना है नीचे कमेंट सेक्शन में, और मैं वेट कर रहा हूं आप लोग का।
तो यार अगर आप लोग बता पाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बता पाए तो मैं आपको बताता हूँ, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि इसके बाद जो बात मैं बोलने वाला हूँ ना उससे शायद आप लोग को बहुत अच्छा लगे। तो यहाँ पर अगर मैं कुकी सेट कर रहा हूँ तो मुझे सिक्योर ट्रू और H T T P only true लगाना पड़ेगा। अगर मैं लगाऊंगा या नहीं लगाऊंगा उसमें क्या फ़र्क पड़ेगा ये मैं आपको बता देता हूँ। सिक्योर ट्रू करने से क्या होता है, अगर आप सिक्योर ट्रू करेंगे तो it can be set by the application server when sending a new cookie to the user within H T T P response. Purpose क्या होता है इसका, to prevent cookies from being observed by unauthorised party जब कुकी का ट्रांसमिशन किया जा रहा है। कुकी अगर नेटवर्क के थ्रू एक सर्वर से क्लाइंट के पास या क्लाइंट से सर्वर के पास ऐसे जा रहा है तो रास्ते में man in the middle attack ना हो जाए, उसको बचाने के लिए यहाँ पर हम यूज़ करते हैं सिक्योर ट्रू का। And H T T P true only true करने से क्या होता है कि जो बाकी की स्क्रिप्ट्स हैं वो एक्सेस नहीं कर पाती हैं बेसिकली। आपको बहुत ही हाई लेवल पे बता रहा हूँ। अब आप लोग कहोगे कि यार मैं एक सिक्योरिटी एक्सपर्ट नहीं हूँ। इनफैक्ट आपको सच बताऊँ तो मैं भी नहीं हूँ, एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी एक्सपर्ट मैं भी नहीं हूँ। तो होता क्या है कि जब हम लोग कुछ ऐसे काम करते हैं जिसमें कि आप लोगों को सिक्योरिटी एक्सपर्ट बनने की ज़रूरत पड़ जाती है, क्योंकि यार आप देखो at the end of the day अपनी ऐप को सिक्योर भी बनाना चाहते हो और आप लोग ये भी चाहते हो कि यार मैं आ, कोई ऐसी चीज़ ना करूं जो कि मेरे मेन गोल पे मुझ मेरा फोकस जिससे तोड़ रही है। जैसे मान लो आप चलाते हो एक ई कॉमर्स वेबसाइट, अब आप बन गए हो एक सिक्योरिटी एक्सपर्ट, आप ढूंढे जा रहे हो कि भाई मैं ऐसा क्या करूं जिससे कि मेरी जो ऐप है वो सिक्योर हो जाए। तो एक ऐसे टूल के बारे में आपको आज बताऊंगा जो कि ऑटोमेटिकली आपकी ऐप को, आपके कोड को स्कैन करेगा और उसके बाद आपको सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी बताता है। और मेरे हिसाब से ये चीज़ बहुत गेम चेंजिंग है, एटलीस्ट मेरे लिए, एक ऐसे इंसान के लिए जो कि अपनी चीज़ों पे फोकस करना चाहता है। आप बना रहे हो मान लो अपना प्रोजेक्ट, आप बना रहे हो ई कॉमर्स वेबसाइट, आप अपने स्टार्टअप की वेबसाइट कोड कर रहे हो या एंड्रॉइड ऐप कोड कर रहे हो, किसी भी स्टैक में हो सकता है यार आपका कोड। आपको कैसे पता चलेगा क्या सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी है? And at the end of the day यार मैं और आप इंसान ही होते हैं, ठीक है, मैं और आप इंसान ही हैं, हम लोग गलती करेंगे। मैं ही ज्ञान दे रहा हूँ आपको secure true H T T P only true का, मैं ही वो इंसान होऊंगा जो गलती करूंगा। And and that's the quality of humans, लोग इंसान करते हैं ये चीज़। तो इस चीज़ से बचने के लिए मैं आपको एक ऐसे टूल के बारे में बताऊंगा जो कि ऑटोमेटिकली स्कैन करेगा, उसका नाम है Semgrep। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, आप लोग को जल्दी से लेके चलता हूँ आप लोग को अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में और इसको ट्राई आउट करते हैं। तो जैसे कि आपने देखा कि जो सिक्योरिटी होती है वो बहुत ज़्यादा हार्ड होती है अगर आपको कुछ भी नहीं आता, और अगर आप लोग एक ऐप बनाते हैं तो उसमें सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटीज़ डालना बिना रियलाइज़ किए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है, क्योंकि आपका फोकस होता है अपनी एप्लीकेशन पे। सिक्योरिटी हार्ड होती है यार, देखो ये मानना पड़ेगा, और यूजुअली सिक्योरिटी एक्सपर्ट तक लिमिटेड होती है। और इसीलिए मैं आपको इंट्रोड्यूस कराना चाहता हूँ आज Semgrep से, जो कि एक ओपन सोर्स टूल है, बिल्कुल ओपन सोर्स है ये, और रेगुलर डेवलपर्स जैसे कि मैं और आपके लिए ये बहुत आसान बना देता है। एक लिंटर की तरह काम करता है बेसिकली, और बताता है कि क्या वल्नरेबिलिटीज़ हो सकती हैं, आपके कोड को स्कैन करता है उन वल्नरेबिलिटीज़ के लिए, और आप फिर उनको फिक्स कर सकते हैं। तो आपको कोई सिक्योरिटी एक्सपर्ट होने की ज़रूरत है ये करने के लिए, ना ही आपको कोई यूनिट टेस्ट लिखने की ज़रूरत है। आपको सिंपली अब तो अपने लोकल में रन कर सकते हो इसको, या फिर सिंपली सी आई सी डी लगा सकते हो अपने ऐप में और वो रन हो जाएगा। मैं दिखाऊंगा भी आपको थोड़ी देर में कैसे। तो यार चलो इसको इंटरेक्टिव बनाते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप लोग अभी के अभी करो इसको साथ साथ मेरे। अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है तो जाकर ले आओ अपना, अगर फ़ोन वगैरह में देख रहे हो तो।
तो मैं यहाँ पर सिंपली सबसे पहले साइन अप करूँगा। इसमें ऊपर साइन अप फॉर फ्री लिख कर आ रहा है, आप इस पर क्लिक कर सकते हो। और इस पर क्लिक करने के बाद साइन इन विद गिटहब मैं कर रहा हूँ क्योंकि गिटहब अकाउंट मेरा ऑलरेडी लॉग्ड इन है। अब मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और इसके बाद वेट करूँगा और ये वेट करने के बाद Semgrep dot dev is loading, okay, और ये यहाँ पर देखो मैं लॉगिन हो गया। मेरे से कुछ सवाल पूछ रहा है तो मैं इन सवालों को जवाब दूंगा, जल्दी से साइन अप प्रोसेस ख़त्म करूंगा और साइन अप प्रोसेस ख़त्म करने के बाद आगे बढ़ूंगा। तो यहाँ पर मैं लॉगिन हो चुका हूँ। तो आप देखो स्टार्ट स्कैनिंग प्रोजेक्ट पर मैं सिंपली क्लिक कर रहा हूँ यहाँ पर और एक्सप्लोरर डेमो प्रोजेक्ट पर क्लिक करूँगा। इससे क्या होता है कि ये एक डेमो प्रोजेक्ट इनके पास होता है जिससे कि ये आपको बताएंगे कि किस तरह से सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटीज़ आपकी ऐप में आएंगी। ये मैं ग्रुप बाय रूल पर क्लिक करूँगा, इससे ना एक व्यू चेंज हो जाता है। आप जैसे कि देख सकते हो मैंने ऊपर ग्रुप बाय रूल सेलेक्ट कर लिया और इसमें देखो एंगुलर बाईपास, सिक्योरिटी ट्रस्ट और भी बहुत सारी सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटीज़ हैं जो कि मेरे कोड में, यानी कि ये जो डेमो ऐप है उसमें खोजी हैं। ठीक है, तो ये देखो J W T token detect किया है और भी अलग-अलग तरह की वल्नरेबिलिटी जो कि एक्सप्लेन भी करता है, वो आपको बताएगा कि भाई देखो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि inner H T M L directly मैंने यूज़ किया हुआ है, तो ये कह रहा है कि मत करो ऐसा। एग्जैक्टली लाइन नंबर हाईलाइट होकर आती है आपकी, देखो ये हाईलाइट होकर मिलेगी मुझे लाइन नंबर जहाँ पर ये दिक्कत है। Inner H T M L, outer H T M L जो भी है, मैंने जो भी काम किए हुए हैं डायरेक्टली जिससे कि मेरी अनसैनिटाइज एच टी एम एल मेरे कोड में दिक्कतें प्रोड्यूस कर सकती है, वो सब मुझे बता रहा है। और देखो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ लाइन कहाँ पर हाईलाइट करता है। लाइन देखो, ये देखो लाइन, लाइन हाईलाइट कर दी इसने कि भाई ये वाली जो लाइन है आपकी 107 उसमें ये दिक्कत है, आप इसको फिक्स कर लो। तो आप सैनिटाइज कर सकते हो, आप मतलब आराम से अपने कोड को देख सकते हो। वो चीज़ जो कि शायद आप नज़रअंदाज कर बैठो वो ये आपको यहाँ पर बता देगा। तो ये काफ़ी सही चीज़ लगती है मेरे को। अब ये एक डेमो ऐप है, मैं बता दूँ इसने जितनी भी ये वल्नरेबिलिटीज़ निकाली हैं डेमो ऐप में निकाली हैं, आप अपने कोड के साथ ट्राई आउट करना। अब यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारी और भी वल्नरेबिलिटीज़ ने निकाली हुई हैं जिनको मैं एक एक करके डिस्कस डेफिनेटली नहीं करने वाला, बट यहाँ पर एक सिंपल वाली मैंने आपको दिखा दी इनर एच टी एम एल वाली। आप अपने कोड के साथ इसको ज़रूर ट्राई आउट करना, आपको मज़ा आएगा क्योंकि मैंने भी अपने कोड के साथ ट्राई आउट किया और कई चीज़ें सीखने को मिली। अब अपने प्रोजेक्ट के साथ स्कैन करने के लिए आप यहाँ क्लिक करो, फिर रन स्कैन इन सी आई पर जाकर गिटहब एक्शंस पर जाओ और अपना गिटहब अकाउंट सेलेक्ट कर लो सिंपली, जैसे कि मैंने यहाँ पर कर लिया। Semgrep dot dev is loading, फिर यहाँ पर आप लोग क्लिक कर दो और वेट करो। तो यहाँ पर मैं इंस्टॉल ऐप ऑन गिटहब पर क्लिक करूँगा और ये मुझे रीडायरेक्ट कर रहा है। इसके बाद इसको मैं इंस्टॉल एंड ऑथराइज़ करूँगा। ये बेसिकली एक ऐप है जो कि मैं अपने गिटहब पर इस रिपोजिटरी को मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैं इस पर एक्सेस देना चाहता हूँ। और इसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा इंस्टॉल एंड ऑथराइज़।
अब मैं यहाँ पर रीडायरेक्ट कर दिया गया हूँ और Semgrep dot dev is loading और मैं इसके इस पेज पर रीडायरेक्ट हो जाऊँगा। तो वेट करते हैं इसका। आप देख सकते हो यहाँ पर ये जो आ, मेरी हैरी फिटनेस वेबसाइट है, ये बेसिकली एक वेबसाइट है। इसको मैं स्कैन करूँगा, एच सी आई जॉब पर क्लिक करूँगा, कमिट फाइल पर क्लिक करूँगा और इसके बाद क्या होगा कि ये स्टार्ट कर देगा मेरी इस रिपो को स्कैन करना। तो ये स्कैन कर रहा है बेसिकली सारी वल्नरेबिलिटीज़ के लिए, क्या दिक्कत है क्या नहीं है, कैसे क्या चीज़ इसमें सही है गलत है। अब देखो पिछले वाला जो डेमो ऐप था वो तो पाँच सेकंड में ही हो गया था, ये थोड़ा टाइम लगाया इसने। ओ वाह, इसने एक सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी निकाल दी कि यार आप इनसिक्योर डॉक्यूमेंट मेथड यूज़ कर रहे हो। ओके, तो मैं यहाँ पर एक्चुअली इनर टेक्स्ट और inner outer H T M L use कर रहा था ये सब चीज़ें, क्योंकि यार ये बेसिक फेयरली सिंपल ऐप थी। और यहाँ पर देखो कहाँ पर हो रहा है ये टाइमर डॉट जे एस में मैंने यूज़ किया हुआ है dot inner H T M L. तो ये एक तरह से मुझे ये कह रहा है कि यार आप इसको सैनिटाइज वगैरह कर लो, ऐसे डायरेक्टली यूज़ मत करो, दिक्कत हो सकती है आपको। तो काफ़ी बढ़िया यार, मतलब मैं काफ़ी इंप्रेस हूँ इससे। इसने बता दिया कि भाई ये जो गेट एलिमेंट बाय आईडी है, यहाँ पर सैनिटाइजेशन रिक्वायर्ड है, आप ऐसे इस पर एक निगाह डाल लो, देख लो एक बार कि यार कहीं ये कोई ऐसी चीज़ तो नहीं जिसको आप देखना चाहते हो, एक बड़ी मुसीबत में आपके लिए ट्रांसलेट हो जाइए। अब मैं चाहता हूँ कि आप लोग ये अपनी ऐप में ट्राई आउट करो। एक अपनी ऐप आप सभी लोग स्कैन करो Semgrep की सहायता से और उसके बाद नीचे कमेंट में पोस्ट करो कि यार आपको क्या देखने को मिला, ताकि हम लोग सीख पाएँ। एक तो यार कम से कम सब लोग पोस्ट करो सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी, ताकि सब लोग आपकी ऐप की फाइंडिंग से सीख पाएँ। अब नाउ दैट आप लोगों ने इसको यूज़ किया, मुझे सबसे पहले बताना कैसा लगा आप लोगों को, क्या थॉट्स हैं आप लोगों के, और चीज़ें यार इंप्रूव होती जाती हैं। तो इस तरह की चीज़ें अगर इंप्रूव होती रहीं तो मुझे और आपको सबको काफ़ी हेल्प मिलेगी इसकी। अब आप लोग मुझे जल्दी से ये बताओ एक ऐसी सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी के बारे में जो कि आपके द्वारा स्कैन किए गए कोड में आपको मिली, और जिसकी भी सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी मुझे लगा कि हाँ यार ये चीज़ सबको जाननी चाहिए, ज़्यादातर लोगों के लिए एक बड़ी मास पॉपुलेशन के लिए यूज़फुल रहेगी, मैं उस कमेंट को पिन करूँगा। हम सब सीखेंगे साथ में। आप एक कमेंट ज़रूर मारना नीचे, और ऐसा नहीं है कि मैं पिन नहीं करूँगा तो लोगों तक पहुँचेगा नहीं वो। मैं भी पढ़ना चाहूँगा आप लोगों की ऐप में क्या क्या सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी निकाली इस टूल ने, और आप वो वाली सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटीज फ्लैग करना जो कि आपको लगे कि हाँ यार ये तो यार मैं भूल ही गया था और ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार, मुझे इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए था और मैंने नहीं रखा। तो इस तरह की चीज़ आप मुझे बताना और हम सब सीखना चाहेंगे आप लोगों की इंसाइट्स से। आई होप आप लोग को आज का वीडियो अच्छा लगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.